दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं deshrojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आपके साथ मौजूद हूं haryana की एक ऐसी विधानसभा सीट जो haryana के अंदर बहुत प्रभावी है और उस विधानसभा सीट के बड़े कांग्रेस के नेता जिनका कांग्रेस के अंदर जलवा है, जिनका कांग्रेस में अगर मैं ये कहूं कि सिक्का चलता है। मैं आपसे बात करने चला हूं haryana की वो विधानसभा सीट कैथल और कैथल के पूर्व विधायक, दो बार के कैथल के विधायक और कांग्रेस के बड़े नेता, वर्तमान में राजस्थान के राज्यसभा सदस्य रणदीप सिंह सुरजेवाला को लेकर। रणदीप सिंह सुरजेवाला haryana कांग्रेस के बड़े नेता तो हैं ही हैं, कांग्रेस के आला कमान में भी उनका जलवा कायम रहा है। लेकिन अगर पिछले कुछ दिनों की घटनाक्रम देखें, अगर पिछले कुछ दिनों की बात देखें तो कहीं ऐसा लगता था कि जैसे रणदीप सिंह सुरजेवाला का जलवा कुछ कम हुआ है, क्योंकि लोकसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव के बाद की स्थिति में रणदीप सिंह सुरजेवाला सिनेरियो में कम दिखते हैं, यानी कि आउट ऑफ सीन ज़्यादा दिखाई देते हैं। कभी मीडिया के अंदर पूरी तरह से कांग्रेस की कमान संभालने वाले, मुझे याद है एक वीडियो, दीपक शर्मा एक बड़े एंकर हैं, बड़ा उनका शो चलता है और the news launcher पे उनका एक मैंने एक शो देखा था जिसके अंदर उन्होंने रणदीप सिंह सुरजेवाला पर कुछ टिप्पणियां की थी। खैर, ये राजनीति के अंदर सब कुछ संभव है, कभी कुछ भी होता है। और रणदीप सिंह सुरजेवाला और कांग्रेस के जो रिश्ते हैं वो प्रगाढ़ इतने रहे हैं कि उनमें थोड़ी सी दूरी दिख तो सकती है, लेकिन रणदीप सिंह सुरजेवाला का कांग्रेस में अपना एक वजूद है, अपना एक कद है। और कांग्रेस आला कमान के वो न केवल वो बल्कि उनके स्वर्गीय पिता शमशेर सिंह सुरजेवाला भी काफ़ी नज़दीक रहे हैं। अब मैं आपसे बात करता हूं कैथल विधानसभा को लेकर के, और बात ये करेंगे कि कैथल विधानसभा में अगली बार चेहरे कौन हो सकते हैं, कौन से चेहरों पर दाव लगा सकते हैं, खासकर कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी। कैथल विधानसभा का अगर मैं आपको पिछले 20 साल का आपसे लेखा जोखा आपके साथ बात करें तो 2005 के चुनाव में यहां एंट्री हुई थी सुरजेवाला परिवार की। शमशेर सिंह सुरजेवाला को राजनीति की नब्ज पकड़ने वाला haryana का बड़ा दिग्गज नेता माना जाता रहा। भले ही वो haryana के मुख्यमंत्री के पद तक तो नहीं पहुंचे, जैसे बांगर चौधरी चौधरी वीरेंद्र सिंह नहीं पहुंच पाए, ऐसे ही भले ही शमशेर सिंह सुरजेवाला मुख्यमंत्री के पद तक तो नहीं पहुंचे, लेकिन haryana के अंदर शमशेर सिंह सुरजेवाला का अपना एक कद था जो विरासत में मिला रणजी, रणदीप सिंह सुरजेवाला को। शमशेर सिंह सुरजेवाला haryana कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे, haryana के कई बार मंत्री भी रहे, इंदिरा गांधी और फिर उसके बाद में सोनिया गांधी के नज़दीकियों में भी शामिल रहे।
2005 से पहले शमशेर सिंह सुरजेवाला सक्रिय हुआ करते थे और रणदीप सिंह भी नरवाना के अंदर, जींद की नरवाना विधानसभा सीट। 2005 का चुनाव ऐसा था कि शमशेर सिंह सुरजेवाला नरवाना को छोड़ करके आ गए थे कैथल में और कैथल से उनको टिकट दिया था कांग्रेस पार्टी ने। रणदीप सिंह सुरजेवाला प्रत्याशी थे नरवाना से ही। दोनों पिता पुत्र वो चुनाव जीत गए थे 2005 का। अब बात यह आती है कि शमशेर सिंह सुरजेवाला ने आखिर कैथल का रुख किया क्यों था? तो मैं आपको बता रहा था कि शमशेर सिंह सुरजेवाला को haryana की राजनीति में वो नेता माना जाता है कि जो राजनीति की नब्ज पकड़कर उसको अच्छे से टटोल लेते थे और पता लगा लेते थे कि राजनीति के अंदर क्या चल सकता है। शमशेर सिंह सुरजेवाला को लगने लगा था कि आगा जब परिसीमन होगा, डिलिमिटेशन होगा, तो नरवाना सीट रिजर्व हो सकती है, आरक्षित हो सकती है। और इसी सोच के साथ 2005 के चुनाव में शमशेर सिंह सुरजेवाला 2005 से ही पहले आ गए कैथल में, क्योंकि कैथल का और जींद का नरवाना का एरिया साथ साथ लगता हुआ भी है। और वहां आकर के उन्होंने राजनीति शुरू की, कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ा और चुनाव जीतकर उस समय हुड्डा सरकार में वो वजीर भी हुए, मुख्यमंत्री पद के दावेदार भी थे। 2009 का चुनाव जब आया तो 2009 के चुनाव में क्योंकि नरवाना रिजर्व हो गई थी तो शमशेर सिंह सुरजेवाला जी, उनका स्वास्थ्य भी खराब होने लगा था, उन्होंने अपने बेटे रणदीप सिंह सुरजेवाला को कैथल की विरासत सौंप दी। 2009 और 2014 दोनों चुनाव में रणदीप सिंह सुरजेवाला विधायक बने, चुनाव जीते और उन्होंने दोनों चुनावों में जो हराया वो हारने वाले कैंडिडेट थे कैलाश भगत। कैलाश भगत उस समय इंडियन नेशनल लोकदल में हुआ करते थे और आजकल वो भारतीय जनता पार्टी में है, हैफेड के चेयरमैन हैं आजकल। कैलाश भगत ओम प्रकाश चौटाला की पार्टी से चुनाव लड़े और दो बार चुनाव हार गए। 2019 के विधानसभा चुनाव से पहले कैलाश भगत भी पहुंच गए भारतीय जनता पार्टी में और 2000 जो 19 का विधानसभा चुनाव था इसमें भारतीय जनता पार्टी की टिकट के दावेदार भी बने कैलाश भगत, लेकिन बीजेपी ने टिकट नहीं दिया। जो दूसरे नेता जो दावेदार बने भारतीय जनता पार्टी के वो थे सुरेश नौच, अग्रवाल समाज के नेता हैं, उन्होंने भी दावेदारी की लेकिन टिकट उनको भी नहीं मिला और टिकट दिया भारतीय जनता पार्टी ने 2019 के चुनाव के अंदर लीलाराम गुर्जर को। लीलाराम गुर्जर भी एक बार पहले लोकदल के टिकट पर लोकदल से कभी विधायक रहे थे। लीलाराम गुर्जर का मैं आपको जब आगे बढ़ रहे हैं तो कैथल का जातीय समीकरण भी बताना जरूरी है और वहां का जो भौगोलिक स्थिति है वो क्या है वो जानना भी जरूरी है। अगर भौगोलिक स्थिति देखें तो ग्रा, ग्रामीण और शहरी जो इलाका है दो हिस्सों में उसे बांट सकते हैं। ग्रामीण इलाका जहां जाट डोमिनेटिंग इलाका है तो फिर शहर के अंदर ब्राह्मण, पंजाबी, बनिया और थोड़ा ब्राह्मण ये भी प्रभावी हैं।
पंजाबी और बनिया मतदाता तो लगभग काफी प्रभावी रहता है। 10-12 गांव ऐसे हैं जो गुजर समाज के गांव हैं और वहां पर गुजर डोमिनेटिंग एरिया भी है। इस लिहाज से माने तो जाट बाहुल्य इस विधानसभा सीट में लगभग गुजरों के भी 20-22 हजार वोट हैं, फिर पंजाबी और बनियों के भी लगभग 20-22 हजार वोट हैं, उसके बाद कुछ ब्राह्मण हैं, फिर ओबीसी, बीसी, दलित, ये सब मतदाता आते ही हैं। कैथल विधानसभा में जितना असर सुरजेवाला परिवार ने आकर अपना बनाया, तो वहां पर इंडियन नेशनल लोकदल ताऊ देवीलाल के परिवार का भी असर रहा है। देवीलाल की पार्टी के टिकट पर नेता लोग वहां से चुनाव जीतते भी रहे हैं। यानी कि क्योंकि वो ग्रामीण बाहुल्य जो इलाका है वहां पर जाट डोमिनेटिंग हुआ, वहां पर चौधरी देवीलाल का असर होना लाजिम है। और कैलाश भगत वहां मैंने आपको बता ही दिया चुनाव लड़ते रहे पहले। वो 2019 का चुनाव ऐसा था जो पूरी तरह से बदला हुआ चुनाव था। रणदीप सिंह सुरजेवाला के साथ एक जो ड्रॉबैक जुड़ गया था वो ये था कि 2018 में जो जींद का विधानसभा उपचुनाव हुआ, रणदीप सिंह सुरजेवाला को कांग्रेस ने अपना कैंडिडेट बना दिया था उपचुनाव में। कैथल का विधायक होते हुए वो जींद से विधायक का उपचुनाव लड़ने गए। उस उपचुनाव में यानी कि जो जींद का उपचुनाव हुआ था, राजनीतिक क्षेत्रों में एक चर्चा चली कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने अपना कांटा निकाल दिया। haryana bjp के बड़े नेता रामविलास शर्मा ने तो उस समय बड़ा ओपन कहा करते थे कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने रणदीप सिंह सुरजेवाला को लड़वा करके अपना कांटा निकाल दिया, और वही हुआ। रणदीप सिंह सुरजेवाला के साथ में वो बात ऐसी जुड़ी कि चुनाव में उनको हार का मुंह देखना पड़ा। रणदीप सिंह सुरजेवाला के जो हार के दो फैक्टर बने, एक तो यही फैक्टर हुआ कि उनके साथ में जो जींद का उपचुनाव लड़ना जुड़ गया। दूसरा ये हुआ कि पहला ऐसा चुनाव था जो राजनीतिक लोग हैं, मेरी कई लोगों से बात हो रही थी कि कैथल के अंदर जो पंजाबी और अग्रवाल वैश्य जो मतदाता है, वैश्य समाज हैं, ये दोनों हमेशा अलग अलग जगह वोट दिया करते हैं। अगर पंजाबी समाज कैलाश भगत के साथ होकर के इनेलो में होता था तो फिर वैश्य समाज चला जाता था कांग्रेस की तरफ। लेकिन ये चुनाव ऐसा हुआ, 2019 का चुनाव ऐसा हुआ कि मनोहर लाल और कैलाश भगत इनके नाम पर पंजाबी मतदाता और फिर बीजेपी के नाम पर अग्रवाल मतदाता, वैश्य मतदाता, इन्होंने भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोट किया। और इन तमाम हालात को देखते हुए जो सबसे प्रमुख जो बात हो गई, हालांकि यहां पर इंडियन नेशनल लोकदल का तो वोट घटा, इनेलो का वोट ट्रांसफर हो गया ज्यादा बीजेपी की तरफ, लेकिन जो कांग्रेस समर्थित जो वोट था, जो कांग्रेस के पास जा सकता था, ऐसा वोट काफी हद तक चला गया जननायक जनता पार्टी को। मैं आपको बता दूं, जो 2019 का विधानसभा चुनाव के अंदर जो मतदान, जो वोट मिले थे, उसमें लीलाराम गुर्जर जो बीजेपी के कैंडिडेट चुनाव जीते, उनको बहत्तर हजार छह सौ चौंसठ वोट मिले। रणदीप सुरजेवाला जो चुनाव हारे कांग्रेस के टिकट पर, उनको इकहत्तर हजार चार सौ अट्ठारह वोट मिले, यानी कि लगभग बारह सौ वोट से चुनाव हारे वो रणदीप सुरजेवाला। और जननायक जनता पार्टी के कैंडिडेट उनको लगभग छह हजार तीन सौ अट्ठावन वोट मिले और ये कहा जाता है कि ये बड़ा डेंट था कांग्रेस के लिए। अब अगले चुनाव में क्या, 2024 में क्या हो सकता है? 2024 के चुनाव में कौन नेता किस पार्टी का चेहरा बन सकता है? तो मैं आपको बता दूं कि राजनीतिक हवाएं कुछ ऐसा संदेश दे रही हैं कि ना तो रणदीप सिंह सुरजेवाला कांग्रेस के कैंडिडेट होंगे और ना लीलाराम गुर्जर बीजेपी के टिकट पर शायद सामने आए। लीलाराम गुर्जर का टिकट भी भारतीय जनता पार्टी से बदल सकता है और रणदीप सिंह सुरजेवाला का टिकट भी कांग्रेस से कट सकता है, क्योंकि रणदीप सिंह सुरजेवाला इस समय राजस्थान से राज्यसभा के सदस्य हैं और राज्यसभा के सदस्य होने के नाते उनका चार साल का लगभग कार्यकाल अभी बाकी बचा हुआ है। haryana के अंदर कांग्रेस एक गच्चा खा चुकी, वो गच्चा खाना कहें या उसकी मजबूरी कहें कि दीपेंद्र हुड्डा राज्यसभा के सदस्य थे, उनको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के लिए कांग्रेस ने रोहतक से टिकट दिया, सांसद बन गए, बड़े अंतर से चुनाव जीत गए, लेकिन राज्यसभा की सीट खाली करनी पड़ गई और वो राज्यसभा की सीट अब निश्चित तौर पर वहां पर भारतीय जनता पार्टी जीत सकती है। इस लिहाज से मैंने कहा गच्चा खा गए। और वही कुछ परिस्थिति राजस्थान की भी है। अगर राजस्थान के राज्यसभा सदस्य के तौर पर रणदीप सिंह सुरजेवाला का इस्तीफा हो गया, वो अगर कैथल से उनको टिकट मिला और वो विधायक बन गए, तो फिर उस स्थिति में उन्हें राज्यसभा छोड़नी पड़ेगी और फिर कांग्रेस को एक और सीट का नुकसान हो जाएगा, क्योंकि राजस्थान में भी कांग्रेस की पूर्ण बहुमत की और बहुमत से बहुत ज्यादा की सरकार है। उस लिहाज से ये सीट खाली करना कांग्रेस के लिए कोई आसान बात नहीं है, इसलिए कोई बड़ी बात नहीं है कि कांग्रेस वो सीट को खाली ना करें। और इसलिए मैंने आपसे कहा कि रणदीप सिंह सुरजेवाला चेहरा नहीं हो, शायद नहीं, और ये लगभग आप इसकी पुष्टि मान करके चलें कि रणदीप सिंह सुरजेवाला कांग्रेस की टिकट पर आपको ना दिखें। तो फिर कांग्रेस का कैंडिडेट कौन? क्या रणदीप सिंह सुरजेवाला और सुरजेवाला वाला परिवार के हाथ से कैथल निकल जाएगा? तो ऐसा भी नहीं है। रणदीप सिंह सुरजेवाला को पार्टी रिप्लेस कर सकती है उनके बेटे आदित्य सुरजेवाला को। आदित्य सुरजेवाला राजनीति में सक्रिय भी हैं, उनका राजनीति में इंटरेस्ट भी है और हालांकि रणदीप सिंह सुरजेवाला के दो पुत्र हैं, अर्जुन सुरजेवाला और आदित्य सुरजेवाला। अर्जुन सुरजेवाला पेशे से वकील हैं और आदित्य सुरजेवाला जो है वो बिजनेसमैन हैं और अभी हाल ही में उनका लगभग एक साल के पहले आसपास उनका विवाह भी हुआ। और बताया ये जाता है कि आदित्य सुरजेवाला को रणदीप सिंह सुरजेवाला के स्थान पर कांग्रेस का टिकट मिल सकता है।
और अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो मैंने आपसे कहा कि लीलाराम गुर्जर का टिकट कट भी सकता है और लीलाराम गुर्जर के स्थान पर भारतीय जनता पार्टी कैलाश भगत या फिर किसी अग्रवाल नेता को भी चुनाव मैदान में ला सकती है। अगर मैं आपको बताऊं तो कैथल विधानसभा सीट वैसे ऐसी है कि यहां पर तमाम समाज के लोग यहां से विधायक बनते रहे। जाट समाज के रूप में तो मैंने आपको नाम ही बताए, रणदीप सिंह सुरजेवाला और शमशेर सिंह सुरजेवाला ये प्रमुख हैं ही। गुर्जर समाज से लीलाराम गुर्जर भी दूसरी बार विधायक बन गए। अगर यहाँ पे अग्रवाल समाज की बात करें तो चरणदास शोरेवाला यहाँ से विधायक बने, बड़ा उनका नाम रहा haryana की राजनीति में सेठ चरणदास शोरेवाला का। रोशनलाल तिवारी भी यहाँ से विधायक बने। अब कैथल पर अगर मैं ये कहूं कि कांग्रेस का जो वजूद था, वर्चस्व था, वो थोड़ा सा कम यूं दिखता है कि रणदीप सिंह सुरजेवाला 2019 से बाद और अब तक विधानसभा की राजनीति में, प्रदेश की राजनीति में कम और केंद्रीय राजनीति में, राष्ट्रीय राजनीति में ज्यादा दिखाई दिए। और इसका असर भी हुआ, इसका असर भी ये पड़ा कि लोकसभा चुनाव जो अभी हाल ही में हुआ, जो इंडिया गठबंधन के तहत ये सीट थी और यहां से प्रत्याशी थे सुशील गुप्ता, जिनको समर्थन था कांग्रेस का, वो नवीन जिंदल से लगभग 20-22 हजार से ज्यादा वोटों से कैथल में चुनाव हारे। इसका असर भी कांग्रेस पर पड़ेगा, यानी कि सुरजेवाला परिवार पर, रणदीप सुरजेवाला पर। और मैंने वैसे आपको बता दिया कि इसके बावजूद भी जो सुरजेवाला का परिवार का जो कद है, उसके लिहाज से उनके बेटे आदित्य सुरजेवाला को टिकट मिल सकता है। और जहां तक भारतीय जनता पार्टी की बात है तो मनोहर लाल प्लस नायब सिंह सैनी, नायब सिंह सैनी भी इस समय पूरा इंटरेस्ट ले रहे हैं, क्योंकि जब कुरुक्षेत्र के सांसद थे पिछली योजना में 2019 से 24 वाली जो योजना थी उसमें जब नायब सिंह सैनी सांसद थे तो कैथल कुरुक्षेत्र लोकसभा में ही आता है, उस लिहाज से भी और आजकल भी पूरा ध्यान दे रहे हैं। लेकिन कैथल के अंदर एक बात जरूर है कि वहां के लोग कहते हैं कि जो विकास वहां पर रणदीप सुरजेवाला ने किया था वो भाजपा की सरकार में नहीं हुआ। लेकिन जातिगत समीकरण और इन सबको देखते हुए मनोहर लाल और नायब सिंह सैनी की भी बड़ी भूमिका होगी। और मैंने आपको बताया कि लीलाराम गुर्जर का टिकट कट भी सकता है, कोई चेहरा और भी आ सकता है। और जो चेहरा आ सकता है उसके अंदर मैंने आपको नाम भी बताया कि कैलाश भगत और या फिर कोई अग्रवाल नेता और या फिर किसी और पर भी भारतीय जनता पार्टी दाव खेल सकती है। अब विधानसभा चुनाव नजदीक है और चुनाव के दौरान में आपकी भी इंटरेस्ट होगा कि हम पॉलिटिकल और विधानसभा स्तर पर बातें करें, और हमारा भी प्रयास होगा कि आपको haryana की एक एक विधानसभा सीट के बारे में बताएं। आज मैंने आपको बताया कैथल के बारे में, क्या आप भी हमारी इस बात से सहमत हैं कि बीजेपी और कांग्रेस दोनों के चेहरे बदल सकते हैं? क्या अब की बार भी सुरजेवाला परिवार का जलवा एक बार क्या फिर वापस वो पुराने समय आप आएगा, और या फिर भारतीय जनता पार्टी चुनौती एक बार फिर देगी कांग्रेस और सुरजेवाला परिवार को? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।